नमस्कार, मैं हूं जैनिश मसीह और आपका स्वागत है Public Asia News में। वक्त है madhya pradesh की बड़ी खबरों से आपको रूबरू कराने का। पहली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, कांग्रेस के दिग्गज नेता DigvijaySingh ने आरएसएस की प्रतिबद्धता और संगठन क्षमता की तारीफ की है। हमेशा आरएसएस पर हमला बोलने वाले DigvijaySingh ने एक सोशल मीडिया पोस्ट में कहा कि इस हिंदूवादी संगठन ने उनका विरोध आरएसएस के अन्य धर्मों के प्रति नफरत के व्यवहार से है। अपने इसी पोस्ट में राज्यसभा सदस्य DigvijaySingh ने आरोप लगाया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की नीतियों की वजह से गरीब अमीर की खाई बढ़ रही है। उन्होंने किसानों को लेकर केंद्र सरकार की नीतियों की भी जमकर आलोचना की है। DigvijaySingh ने कभी कांग्रेस न छोड़ने की प्रतिबद्धता भी दोहराई है। वहीं अगली खबर की ओर नजर करते हुए आपको बता दें, खरगोन में जिला मुख्यालय से 30 किलोमीटर दूर ऊन थाना क्षेत्र के केल-, केली में शनिवार को सुबह 9 बजे फुटवेयर की दुकान में दीपक लगाने के बाद पूरा परिवार आग में झुलस गया। गंभीर हालत में उन्हें जिला अस्पताल लाया गया, यहां इलाज जारी है। पुलिस के मुताबिक महिला ने दुकान में पूजा अर्चना की, इसके बाद काम में लग गई। इसके बाद अचानक आग की लपटें उठने लगी। देखते ही देखते आग फैल गई, अफरा तफरी मच गई। आसपास के लोग दौड़े और आग बुझाने लगे। घर में मौजूद दो बच्चे, महिला और पुरुष झुलस गए, उन्हें जिला अस्पताल लाया गया। वहीं अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, उज्जैन के महाकाल मंदिर में भस्म आरती के नाम पर ठगी करने का मामला सामने आया है। यहाँ भस्म आरती दिखाने की परमिशन की बदले दिल्ली के 3 दर्शनार्थियों से 6000 रुपए वसूले गए। ये परमिशन उज्जैन विकास प्राधिकरण के नाम से बनवाई गई है। मंदिर समिति पूरे मामले की जांच करवाने का दावा कर रही है। वहीं अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें कि दुष्कर्म जैसे गंभीर अपराध में भी madhya pradesh पुलिस की लापरवाही देखी जा सकती है। जबलपुर के घमापुर थाना क्षेत्र में एक मासूम के साथ दुष्कर्म की कोशिश के मामले पर पुलिस ने घंटों तक पीड़िता और उसकी मां को थाने में बैठा कर रखा। इस मामले में पुलिस ने रिपोर्ट तो दर्ज की ही नहीं, बल्कि बच्चे की बदनामी के नाम पर पीड़ित परिवार को ही डराती रही। मामले को लेकर एसपी आदित्य प्रताप सिंह ने थाना प्रभारी प्रमोद साहू को लाइन हाजिर किया है। वहीं अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, प्रदेश के सरकारी और निजी स्कूलों में हफ्ते में एक दिन बिना स्कूल बैग में कक्षाएं लगाई जाएंगी। दूसरी कक्षा तक के बच्चों को होमवर्क नहीं दिया जाएगा। स्कूलों के विद्यार्थियों के लिए शासन ने स्कूलों में बस्ते का वजन तय कर दिया है। इसके संबंध में स्कूल शिक्षा विभाग ने 2022 में आदेश जारी किए थे। अब नए शैक्षणिक सत्र से सख्ती से पालन करने के निर्देश दिए गए हैं। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें Public Asia News. धन्यवाद।